जय हिंद प्यारे साथियों, रोजगार विद अजय यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेके आया हूँ एक बहुत ही शानदार रिक्रूटमेंट के बारे में। बिल्कुल परमानेंट सरकारी जॉब है और आपकी यहाँ पर बिल्कुल परमानेंट नौकरी लगने वाली है। सीमा सड़क संगठन, जिसको हम बी आर ओ बोल सकते हैं, Border Roads Organization से ये वैकेंसियाँ निकली हैं। अब इस वैकेंसी के बारे में मैं आपको बिल्कुल फुल डिटेल से जानकारी देने वाला हूँ। तो हम नोटिफिकेशन की ओर चलते हैं। ये इसका मेन नोटिफिकेशन है। अब सबसे पहले यहाँ पर देखो, मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर अलग-अलग डिपार्टमेंट से वैकेंसियाँ निकली हैं, अलग-अलग टाइप की वैकेंसियाँ हैं। हर एक वैकेंसी के लिए अलग-अलग तरीके से एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, ठीक है। अलग-अलग प्रकार की वैकेंसियाँ, अलग-अलग प्रकार की वैकेंसियों के लिए अलग-अलग तरीके का ही क्या है, क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है, शैक्षणिक योग्यता है। एज लिमिट के बारे में बात करें तो एज लिमिट भी अलग-अलग वैकेंसियों के अकॉर्डिंग अलग-अलग है। ऑलमोस्ट ज़्यादातर वैकेंसी के लिए यहाँ पर एज लिमिट है जो 18 से 27 साल है जनरल कैटेगरी के। बाकी जो सेंट्रल गवर्नमेंट आपको जिस तरीके से रिजर्वेशन देती है उस अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर एज में छूट मिलने वाली है। इसके अलावा यदि हम सबसे इंपॉर्टेंट बात करें, यहाँ पर केवल और केवल मेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पर फीमेल अप्लाई नहीं कर सकते। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करूँ तो आपका सबसे पहले यहाँ पर रिटन एग्जामिनेशन होगा। रिटन एग्जाम क्वालिफाई कर जाओगे तो उसके बाद में आपका पीईटी होगा, फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट होगा, उसके बाद में आपका ट्रेड टेस्ट होगा जिसको हम प्रैक्टिकल टेस्ट भी बोल सकते हैं, उसके बाद आपका यहाँ पर मेडिकल होगा। और जब आप ये सारी चीज़ें पास कर जाएंगे तो ऑल, अ, सबसे लास्ट में आपका यहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा। रिटन, रिटन टेस्ट में आपको मिनिमम, यदि आप जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो रिटन टेस्ट में आपको मिनिमम 50% मार्क्स लेके आने होंगे। और यदि आप एससी एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो रिटन एग्जाम में आपको मिनिमम 40% मार्क्स लाने होंगे, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है। और ये मिनिमम पासिंग मार्क्स का क्राइटेरिया कंप्लीट करने के बाद आपको पीईटी के लिए बुलाया जाएगा, फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट पास करने के बाद आपको ट्रेड टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा और फिर आपको मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा और फिर ओवरऑल आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। यहाँ पर ऑलमोस्ट 10 गुना कैंडिडेटों को पास किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद में भी यहाँ पर 10 गुना कैंडिडेटों को पास किया जाएगा। अब यदि मैं फॉर्म फीस के बारे में बात करूं तो यहाँ पर फॉर्म फीस जनरल और ईडब्ल्यूएस की पचास रुपये, ओबीसी की पचास रुपये, एससी एसटी और जो डिसेबिलिटी वाले कैंडिडेट हैं उनकी यहाँ पर कोई फॉर्म फीस नहीं है। अलग-अलग वैकेंसी के लिए यहाँ पर ऑलमोस्ट अलग-अलग क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है और अलग-अलग एज लिमिट है। यहाँ पर वैकेंसियाँ जैसे ड्राफ्टमैन की है, सुपरवाइजर एडमिनिस्ट्रेशन की है, सुपरवाइजर स्टोर की है, सुपरवाइजर कीपर की है, हिंदी टाइपिस्ट की है, ऑपरेटर की है, इलेक्ट्रीशियन की है, वेल्डर की है, मल्टी स्किल्ड वर्कर की है, मल्टी स्किल्ड वर्कर कुक की है, तो इस तरीके से यहाँ पर अलग-अलग प्रकार की वैकेंसियाँ हैं और प्रत्येक वैकेंसी के लिए यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, जिसको हम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बोल सकते हैं, वो भी यहाँ पर बिल्कुल अलग-अलग है, जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, और इस फॉर्म की मैं यदि इस वैकेंसी की लास्ट डेट के बारे में बात करूं तो इसकी जो लास्ट डेट है वो आज से जस्ट 45 दिन है। आज के दिन से जस्ट आगे आप 45 दिन काउंट कर लेना, वो इसकी लास्ट डेट होगी। और आज है 16 अगस्त, 16 अगस्त से 45 दिन के अंदर अंदर आपको यहाँ पर फॉर्म अप्लाई करना है। official website का लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप फॉर्म अप्लाई कर पाओगे और इस नोटिफिकेशन को भी बिल्कुल डिटेल से पढ़ पाओगे। बाकी आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ एक बार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks, bye.